इस बीच एक बड़ी खबर आ रही है यूकरेन पर रूसी हमले के बीच खारकीव से निकलने की होड़ सी मची भी है रिफ्यूजी संकर जिसकी बात लगातार हो रही थी खारकीव रेलवे स्टेशन पर जन सेलाब उम्रा हुआ है बारतिय चात्र भी खारकीव रेलवे स्टेशन पर नज़र आएं खारकीव प्रिशासन का दाबाय की 24 गंटी में रूसी हमले के 21 लोगों की मौत हो गई है रूसी हमले जिस तरीके से हो रहे और आपको बता दे की खारकीव वो शेर है रवी बिल्कुल बिल्कुल दिनेश और युद्ध के आठ दिन में दस लाग लोगों को छोड़ना पड़ा है देश दस लाग से ज़्यादा युक्रेनी पड़ोसी देशों में शर्णार्थी बने ऐसा युक्तराष्ट मानवा धिकार परिशत की अपील है ये युद्ध ततकाल रुकना चाहिए मानवा धिकार ने ये अपील किया है सवाल ये पताईए दस लाग लोगों को छोड़ना पड़ा है युक्रेने का और बड़ी खबर हमारे पास आ रही है और वो बड़ी खबर है अब रूस बनाम नेटो की जंग के मिलने लगे है साफ संके देखी हमारे तमाम खास मेमान बहुत ध्यान से सुने नेटो बनाम रश्या ये मुखाबला होता हुआ नजर आ रहा है रोमानिया का फाइटर जेट मिग 21 ब्लैक सी में हो गया है क्रैश रोमानिया जेट को मार गिराय जाने का अंदेशा है रोमानिया ने चानबीन के लिए IAR 330 हेलिकॉप्टर बेजा है सर्च के लिए गया रोमानिया इं IAR 330 हेलिकॉप्टर क्रैश हो गया है अब नेटो का मल्टी रोल एरक्राफ्ट मौके पर पहुचा है क्या नेटो डिरेक्टली इंवाल्व हो सकता है कपिल सर बहुत बड़ा सवाल है यह नेटो क्या जारेक्ट इंवाल हो सकता है क्या नेटो नहीं इनवाल मोड सर के पास आते हैं सर आपको क्या लगता है नेटो देश जो है वो खुल करके मदद करेंगे अच्छा नो नो वे आई डोंट सी देश बूट बूट सान ग्राउंड क्योंकि उक्रेण मेंबर नहीं है नेटो का बट नेटो प्रेस करेगा भी रश्या को आपको लगता है इसके पीछे एक कारण ये भी है कि अमेरिका और नेटो देश रश्या को अंडेस्टिमेट नहीं कर सकते हैं जानते हैं वो कितना मजबूत देश है और वो थार्ट वर्ल्ड बॉर्ड नहीं चापने नहीं कर सकते कि वो डेमोक्रासी नहीं और एक डिक्टेटर लीड कर रहा है और पुतिन क्या नेटो के रोकने से नहीं रुक रहे हैं और नेटो क्या करने वाला इस सवाल पर नेटो सिफ अपनी तरफ से प्रेशराइज कर सकता है और बाकी कंट्रीज को बोल सकता है कि वोटेवर इस हैपनिंग शुड नॉट हैव हैपनिग परवाह देश की सोमवार से शुक्रवार रात दस बजे टीवी नाइन भारत वर्श पर